इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है। इसमें ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है जिससे हमारे सुरक्षा बलों की गोपनीयता भंग होती है। Defence Detective सेना का सम्मान करता है और उन्हीं जानकारियों के आधार पर काम करता है जो सार्वजनिक रूप से मौजूद है।
नमस्कार दोस्तों, Defence Detective के एक और नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं ईरान और पाकिस्तान के बीच जारी टेंशन की। ये जानने की कोशिश करेंगे कि ईरान के अटैक और पाकिस्तान के काउंटर अटैक के बाद क्या ये मामला खत्म होने वाला है या फिर ये कॉन्फ्लिक्ट और ज्यादा बड़ा होने वाला है। ये भी आपको बताऊंगा कि पाकिस्तान और ईरान के बीच शुरू हुए इस विवाद में पर्दे के पीछे किसका खेल चल रहा है। लेकिन उससे पहले आपको एक वीडियो दिखाता हूं। ये एक पाकिस्तानी डिफेंस एनालिस्ट ज़ैद हामिद का वीडियो है, इनको तो आप जानते ही होंगे। जरा सुनिए कि ये ईरान के बारे में क्या कह रहे हैं।
हम चाबहार को उड़ा देते हैं जाके, चूंकि कुलभूषण यादव सारा वहीं से चाबहार से आता है, फिर आपको तसल्ली हो जाएगी। ईरान और पाकिस्तान उलझ गए तो ना ईरान का तो कुछ बचेगा नहीं। ईरान हमारे लिए कोई थ्रेट नहीं है। हम क्या करें, तेहरान को फ्लैट कर दें, मशहद को जमीन के बराबर बुलडोज कर दें, गजा की तरह बना दें, जाहिदान को हम फलस्तीन बना दें, क्या करें जाके वहां।
सुना आपने, खुद को पाकिस्तानी डिफेंस एनालिस्ट बताने वाले ज़ैद हामिद कह रहे हैं कि पाकिस्तान जब चाहे तब ईरान को तबाह और बर्बाद कर सकता है, गजा की तरह बना सकता है। ये ईरान को खुली चुनौती है। कुछ ऐसा ही माइंडसेट पाकिस्तान की आर्मी लीडरशिप और उसकी टट्टू सरकार का भी नजर आ रहा है। अब सवाल यह उठता है कि इस नए कॉन्फ्लिक्ट में पर्दे के पीछे से किसका खेल चल रहा है? क्या ईरान और पाकिस्तान के बीच विवाद में अमेरिका का बड़ा रोल है? क्या इसके पीछे इजरायल का भी रोल है? आपको तो पता ही होगा कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ जो हैं आसिम मुनीर पिछले महीने अमेरिका गए थे, लगभग दस दिनों तक वहां रहे, सीनियर आर्मी ऑफिसर्स और डिप्लोमेट्स से मिले जो अमेरिका के लोग हैं। वहां से लौटे तो पाकिस्तान ईरान से उलझ गया। तो क्या ये केवल कोइंसिडेंस है या फिर इसके पीछे है सोची समझी प्लानिंग? आप सोचिए, अमेरिका इजराइल की दोस्ती और एक दूसरे का सपोर्ट जो है वो किसी से छुपा नहीं है। अमेरिका गजा पट्टी में इजराइल के अटैक को खुलकर सपोर्ट कर रहा है, उसे आर्म्स भी दे रहा है, और तो और अपनी नेवी को भी उसने मेडिटेरेनियन सी में जो है वो डिप्लॉय कर रखी है। लेकिन पाकिस्तान इजराइल के खिलाफ आवाज उठा रहा था, फिलिस्तीनी नहीं हमास का भी सपोर्ट कर रहा था। लेकिन पिछले कुछ दिनों से इजराइल के खिलाफ पाकिस्तान की उठ रही आवाजें जो हैं वो दबती जा रही हैं। आप पाकिस्तानी मीडिया को भी तो पिछले तीन महीने से गजा की खबरें टॉप हेडलाइन में रहती थी, लेकिन अब वो करीब करीब गायब हो चुकी हैं।
गजा की न्यूज अब नीचे के कॉलम में छोटी सी रहती है। जब इजराइल गजा पर अभी भी अटैक कर ही रहा है, वहां अभी भी लोग मारे जा रहे हैं, दावा है कि पच्चीस हजार से ज्यादा लोग मारे गए हैं, तो कल तक इजराइल के खिलाफ आग उगलने वाला पाकिस्तान और वहां की मीडिया, उसने अचानक ये चुप्पी क्यों साध ली है? एक्चुअली इसका सीधा कनेक्शन पाकिस्तान के आर्मी चीफ आसिम मुनीर के अमेरिकी दौरे से है। तो क्या पाकिस्तान ने आसिम मुनीर के अमेरिका विजिट के बाद इजराइल और फिलिस्तीन को लेकर अपना स्टैंड बदल लिया है? भाई पाकिस्तान में जो नजर आ रहा है उससे तो यही लगता है, और अगर ऐसा है तो इसके पीछे की वजह क्या है, इसे भी समझना बहुत जरूरी है। अरब न्यूज की इस खबर को देखिए। आईएमएफ ने पाकिस्तान को दिए जाने वाले बेल आउट पैकेज का 700 बिलियन डॉलर्स जारी करने की मंजूरी दे दी भाई, और ये 11 जनवरी की खबर है। आईएमएफ की बोर्ड का यह फैसला आसिम मुनीर के अमेरिका दौरे के ठीक बाद आया है। जाहिर है सवाल डॉलर्स का है और सवाल पाकिस्तान की कंगाली का है। यानी अगर यह कहा जाए कि पाकिस्तान ने ईरान पर काउंटर अटैक अमेरिका के प्रेशर में आकर किया है तो यह गलत नहीं होगा। और यह सिर्फ मैं नहीं कह रहा, पाकिस्तान के फॉर्मर डिप्लोमेट्स भी यही कह रहे हैं।
कि नो मैटर what cost हम ये बर्दाश्त नहीं करेंगे जो अमेरिका आपसे करवा रहा है ईरान के खिलाफ, जो इसराइल आपसे करवा रहा है ईरान के खिलाफ। तो मैं यही कहता हूं कि मैं एक सफारतकार हूं, मैं अगर होता आज फॉरेन ऑफिस में तो कभी भी मैं ये कार्रवाई ना करने की इजाजत देता जो हमारी ये लोगों ने की है। मैं मेरे यानी कम से कम ताल्लुकात हम रखते अपने काउंटर पार्ट्स के साथ।
अभी जिनका बयान आपने सुना उनका नाम शमशाद अहमद है। शमशाद अहमद पाकिस्तान के सीनियर डिप्लोमेट हैं। वो यूनाइटेड नेशंस में पाकिस्तान के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव रह चुके हैं। उन्होंने सीधा आरोप लगाया कि भाई पाकिस्तान अमेरिका और इजराइल की कठपुतली बन गया है। इतना ही नहीं, शमशाद ने तो यह भी कहा कि ईरान को पाकिस्तान की टेरिटरी में अटैक करने का भी पूरा हक था। कैसे, वो भी सुनिए।
इन इन सारे मामलात से डील करता आया हूँ। बहुत दफा ये वाकयात हो चुके हैं पहले भी, बहुत दफा उन्होंने हमसे डिस्कस किया है। हमारा हर आर्मी चीफ वहां जाता था और फिर समझा के आ जाता था और हमेशा उन्होंने दरगुजर की। लेकिन अब आपके यहाँ जब तालिबान जो हैं, पाकिस्तानी तालिबान क्रिमिनल जो हैं, वो अफगानिस्तान से हमला करते हैं तो आप नहीं क्या रिस्पॉन्ड करते हैं उनका, मुझे ये बताइए, ठीक है ना? या जिस तरह India आपको ब्लेम करता था कि आपके यहाँ से हम पर टेररिज्म मुदाखलत हो रही है, तो India भी आपको दबाने के लिए करता था। तो ये जो वाकया हुआ है, मैं समझता हूं कि ईरान का हक बनता था। ईरान एक आज़ाद मुल्क है, बल्कि मुस्लिम दुनिया का वाहिद आज़ाद मुल्क है, बाकी सारे पिट्ठू हैं।
अमेरिका के और मगरब के। ईरान कभी बर्दाश्त कर ही नहीं सकता कि इस नाजुक मौके पर पाक एक ब्रादर मुल्क पाकिस्तान का इलाका इस्तेमाल करके उसकी तरफ हमला किया जाए।
ईरान और पाकिस्तान के इस कॉन्फ्लिक्ट पर अमेरिका ने भी बयान दिया है। अमेरिका के प्रेसिडेंट जो बाइडेन ने कहा कि ईरान की उसके किसी पड़ोसी देश से नहीं पटती है।
As you can see, Iran is not particularly well liked in the region. Yeah. And uh, where, where that goes, we're working on now. I don't know where that goes.
US president Joe Biden के स्टेटमेंट के भी ऐसे ही मायने निकाले जा सकते हैं। ईरान खुलेआम अमेरिका और इजराइल को चैलेंज किया करता है। उसके न्यूक्लियर प्रोग्राम को लेकर भी अमेरिका के मन में डर बैठा हुआ है, बड़ा डर बैठा हुआ है। उसने कई तरह के सैंक्शंस जो हैं वो ईरान पर लगाए हुए हैं और ईरान है इतने के बाद भी वो पीछे हटने को तैयार नहीं है, झुकने को तैयार नहीं है। इजराइल के खिलाफ वो बिल्कुल खुलकर खड़ा है। उस पर हमास के साथ साथ हूती और हिजबुल्लाह को भी सपोर्ट करने का आरोप है। तो ऐसे में अमेरिका जो है वो पाकिस्तान की आड़ लेकर ईरान को घेरने की कोशिशों में है। तो अब दो बातें साफ हैं। ईरान ने पाकिस्तान से कई बार उसकी जमीन से ऑपरेट हो रहे एंटी ईरान टेरर ग्रुप्स के बारे में बात की, लेकिन पाकिस्तान ने उस पर कोई एक्शन नहीं लिया और तब जाकर ईरान ने अटैक किया। दूसरी बात यह कि पाकिस्तान का यह रिटेलिएशन अपने दम पर नहीं है, उससे अमेरिका का बैकअप मिला, प्रेशर पड़ा और तब जाकर पाकिस्तान ने ईरान में काउंटर अटैक किया। अब आप ये देखिए कि पाकिस्तान को ये कितना भारी पड़ सकता है। इस खबर को देखिए, 18 जनवरी की खबर है। ईरान में एक्सटेंसिव मिलिट्री एक्सरसाइज की शुरुआत कर दी है। इस एक्सरसाइज का नाम है गार्डियंस या डिफेंडर्स ऑफ विलायत स्काई 1402। खबरों के मुताबिक ये एक्सरसाइज 6 लाख स्क्वायर किलोमीटर को कवर करेगा। इससे आप इस ड्रिल की इंटेंसिटी समझ सकते हैं। इस ड्रिल में ईरान की एयरफोर्स, उसकी नेवी और ग्राउंड फोर्सेस तीनों शामिल हैं। तो क्या ये ड्रिल पाकिस्तान और उसे बैक कर रहे अमेरिका के, जो अमेरिका है उसको, इन दोनों को ये सीधी चेतावनी नहीं लगती आपको? मुझे तो लगती है। अब एक और बात समझिए कि पाकिस्तान ने ईरान पर काउंटर अटैक करके कैसे खुद के पांव पर ही कुल्हाड़ी मार ली है। इसे समझने के लिए हमें पाकिस्तान का मैप देखना होगा। पाकिस्तान के बॉर्डर तीन देशों से मिलते हैं। उसके ईस्ट में India है, India के साथ उसकी 1947 से ही अदावत चल रही है और बॉर्डर से लेकर पॉलिटिकल पैसेज तक में हमेशा तनातनी जो है वो बनी रहती है। नॉर्थ वेस्ट में अफगानिस्तान है। डूरंड लाइन दोनों देशों की सीमा है जिसे तालिबान नहीं मानते। दोनों देश करीब 2600 किलोमीटर का बॉर्डर साझा करते हैं, लेकिन यह बॉर्डर भी हमेशा से चैलेंजिंग रहा है। तालिबान लड़ाकों, बलोच और पश्तून रेबेलियंस की वजह से पाकिस्तान के लिए यह एक बहुत बड़ा टेंशन है। लेकिन ईरान के साथ उसकी 900 किलोमीटर लंबी सीमा पर कभी ऐसे हालात नहीं रहे। लेकिन अब ईरान और उसके बाद पाकिस्तान के रिटेलिएशन अटैक के बाद इस बॉर्डर पर भी पाकिस्तान के लिए हालात जो हैं वो पहले वाले नहीं रहेंगे। यानी तीन तरफा मोर्चा जो है वो पाकिस्तान के सिर का बड़ा दर्द बन चुका है।
ये बुरी खबर ये है कि आपके दो हॉट बॉर्डर पहले थे, एक अफ़गानिस्तान वाला बॉर्डर था चमन बॉर्डर, और ग़ालिबन अफ़गानिस्तान के साथ जितनी भी बाउंड्री पाकिस्तान की है हमेशा से क्राइसिस का शिकार रही है, अब भी है। दूसरी चीज़ अगर देखी जाए तो वो हिंदुस्तान का बॉर्डर है, वहाँ पे आप चार जंगें लड़ चुके हैं। इसके अलावा वहाँ अब तो चलें फिर भी कुछ स्कर्मिशेस कम हुए हैं, पहले रूटीन की बात थी कि एल ओ सी पे फायरिंग हो रही है, हर कोई उसको अनप्रोवोक्ड कह रहा है, वो भी कह रहे हैं, हम भी कह रहे हैं। तीसरा बॉर्डर जो पाकिस्तान का था वो ईरान के साथ था, वो भी हॉट बॉर्डर बन चुका है।
तो अब ईरान का भी बॉर्डर पाकिस्तान के लिए चैलेंजिंग साबित होने वाला है। ये एरिया पाकिस्तान के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहां पर कई माइंस हैं, कई बड़े प्रोजेक्ट्स हैं। अगर ये एरिया डिस्टर्ब होता है तो पाकिस्तान का सिरदर्द जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ने वाला है। अच्छा, अभी मैंने अफगानिस्तान की बात की। अफगानिस्तान के साथ ही पाकिस्तान के संबंध बिगड़ते जा रहे हैं। पहले तो अफगानिस्तान 1.7 मिलियन अफगानियों को जबरन पाकिस्तान से डिपोर्ट करने पर भड़का हुआ है। दूसरा ये कि पाकिस्तान हमेशा टीटीपी को लेकर अफगानिस्तान पर उंगली उठाता रहता है। इससे भी अफगानिस्तान की जो तालिबान गवर्नमेंट है उसमें काफी नाराजगी है। उसने बार-बार पाकिस्तान को कहा है कि भाई ये पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है और इसका अफगानिस्तान से कोई मतलब नहीं है, अफगानिस्तान को इसमें बेवजह मत घसीटा जाए। लेकिन पाकिस्तान में अफगान बॉर्डर के पास आर्मी और सिविल एरिया में एक के बाद एक टेररिस्ट अटैक्स होते रहे हैं। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान बॉर्डर के लिए नई पॉलिसी लागू कर दी है। तोरखम बॉर्डर के गेट जो हैं वो बंद कर दिए गए हैं। पाकिस्तान की नई पॉलिसी के हिसाब से अब बिना वीजा के अफगान ड्राइवर पाकिस्तान में नहीं आ सकते। अब ऐसे में क्या हुआ? ऐसे में सामान से लदे हजारों ट्रक बॉर्डर पर फंसे हुए हैं। इससे पाकिस्तान को भी 50 मिलियन डॉलर्स का रोजाना का नुकसान हो रहा है। पाकिस्तान का यह फैसला भी तालिबान गवर्नमेंट को नागवार गुजरा है। तो कल को अफगानिस्तान की तरफ से भी पाकिस्तान को नई चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। अफगानिस्तान ने पाकिस्तान और ईरान के बीच शुरू हुई जो ये अटैक और रिटेलिएशन अटैक वाली जो बात शुरू हुई है, तो इस तनाव को भी उसने अलार्मिंग बताया है। वैसे आपको उसी पाकिस्तानी डिफेंस एनालिस्ट Zaid Hamid एके लाल टोपी की एक और बात सुनाता हूं जो उसने अफगानिस्तान के बारे में कही है।
अफगानिस्तान एक छोटा हमारे लिए एक इरिटेंट है, हमारे लिए सिर्फ एक हमें गुस्सा दिलाने वाला एक, एक मुल्क है कि जो बैठ के बिला वजह हमें तंग करता रहता है। लेकिन हमें मालूम है कि हमारा उसके साथ कोई मुकाबला नहीं है। हम जब चाहे थप्पड़ चप्पड़ मार के दांत वांत तोड़ दें उनके, उनको परे कर दें, और यही हम पिछहत्तर साल से करते रहे।
तो पाकिस्तान पिछले 75 सालों से अफगानिस्तान को थप्पड़ मार मार कर सही करता आया है। अब जरा सोचिए, जिस अफगानिस्तान ने ब्रिटिश को नहीं टिकने दिया, यूएसएसआर को खदेड़ दिया, अमेरिका और उसके अलाय फोर्सेस तक को अफगानिस्तान छोड़कर जाने पर मजबूर किया, उस अफगानिस्तान को पाकिस्तान थप्पड़ मार मार कर सीधा कर देता है जी।
अब इस बात पर हंसी नहीं आएगी तो क्या आएगी बताइए। खैर, पाकिस्तान की आर्मी और पाकिस्तान के हुक्मरान और पाकिस्तान के लोगों की जो सोच है वो कुछ ऐसी ही है कि वो असलियत को ना देखना चाहते हैं ना ही सुनना चाहते हैं। अब आप बताइए कि पाकिस्तान ने इजराइल का सपोर्ट करने वाले अमेरिका के दबाव में आकर मुस्लिम देश ईरान पर एयर स्ट्राइक कर दी, तो अब उसका जो वो मुस्लिम मुमल्लिक वाला जो कॉन्सेप्ट है कहां गया वो? और अगर पाकिस्तान ये सोच रहा है कि वो एक न्यूक्लियर पावर है तो ईरान उसके आगे झुक जाएगा, तो ये जानने वाली बात है कि ईरान भले ही न्यूक्लियर पावर ना हो, लेकिन वो मिसाइल्स और ड्रोन्स के मामले में पूरे मिडिल ईस्ट में जो है वो नंबर वन पावर है। ईरान से दुश्मनी यानी हूती, हमास और हिजबुल्लाह जैसे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन से दुश्मनी, यानी पाकिस्तान के लिए एक तरफ है कुआं और एक तरफ है खाई, ऐसी सिचुएशन बन गई है। तो दोस्तों, आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें जरूर बताइए, कमेंट करिए, अपनी राय दीजिए और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। और जिन लोगों ने अभी तक Defence Detective को सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे भाई प्रार्थना है कि भाई हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, जिससे आप तक हमारे द्वारा अपलोड किए गए हर वीडियो की जानकारी फौरन पहुंच जाए। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।